के लो स्टुडेंट्स कैसे आप सब लोग बढ़िया तो बच्चो आज हम पढ़ेंगे फोर्स के बारे में फोर्स के बारे में अभी तो बहुत सा ही चीज़े पढ़ चुके हैं जैसे कि फोर्स की हमने डेफिनिशन देखी समझा उसके बारे में क्या होता है इसे दिए पॉइंट हमेशे याद रखने है तो दो पॉइंट है जो उसको नोट करके रखेंगा बच्चों पनी कॉपी में देखिए सबसे पहला पॉइंट है दसन मून अर्थ सन जानते हैं सूरज मून जानते हैं चंद्रमा और जानते आप जिस पर रहते हैं और प्लैनेट जो भी सूरज निकलता है क्यों आपकी अर्थ एक खॉंस्टंट स्वीट पर चलती रहती है कि आ आपकी जो अर्थ है वो हमेशा रिमेंस रहती है इसी तरीके से वापकी gravitational force की वज़े से इसलिए ठीक है if the earth has no has no force of gravity अब आप भी तो खड़े हुए हैं जबीन पे कैसे खड़े हुए है gravity की वज़े से इसी gravitational force की वज़े से ठीक है ना आप भी तो stable है और अगर gravitational force gravity नहीं होगी तो आप भी कई उड़ जाएंगे या फिर आप भी कई डंग से चल भी नहीं पाएंगे तो if the earth has no force of gravity अगर इस अर्थ पर gravity नहीं होगी all of us will be floating in the air तो भी हम तो हम क्या होंगे एर में float करने लग जाएंगे हम कैसे खड़े हूँ है बिल्कु अच्छी तरीके से क्यांकि gravity है कोई force है इसको बोलते है gravitational force बच्चों ठीक है समझे आप gravitational force है कैसी force है जिसकी वज़ेसे हम अर्थ पे खड़े हुए हम float नहीं कर रहे हैं बहनी रहे हैं ठीक है इसी तरीके से first point आप समझे कैसे flow कैसे जो अर्थ है मून है वो सब्सक्राइब रिमेन है constant तो आप नीचे बहुत नीचे तर नहीं जा सकते हो कुछ एक minimum नीचे तर जा सकते हो लेकिन आपको और नीचे जाना है तो आपको आपको करते हैं वह आपको देते सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन maximum फ्रिक्शन देर्फोर इसी लिए objects moving in air और water और जो की objects जो भी चीज़े चलाई जाती है कि इसमें air में और water में have streamlined bodies मतलब एक बहुत अच्छी streamlined का क्या मतलब है वैसी body जो की असानी से चल सके और water में तो ऐसी body मतले जाती कि स्ट्रीम लाइंड बॉडी बना जाती क्यों ताकि वह उस रुकावट को उस रिक्शन को कम कर सके जिससे वह अच्छी तरीके से चल सके हैं और water में ठीक है तो जो air में और water में चलती है जो बॉडी जो क्या बोलते हैं बच्छो ट्रीम लाइंड बॉडी बोलते हैं क्या बोलते हैं स्ट्रीम लाइंड बॉडी अगर हम सम्मरीन जैसी body बना देते हैं अरोपलीन की तो वह क्या उड़ पाता नहीं उड़ पाता तो कि उसकी इस तरीके से बॉडी बनाए गई उस तरीके से स्ट्रीम लाइंड डिजाइन करा लिया उसका ताकि वह हवा में उड़ सके ठीक है तो बच्छो उन बॉडी सुक बोलते हैं स्ट्रीम लाइंड बॉडी तो इसके बाद देखतें बच्छो एक्सरसाइस इन दोनों पॉइंट्स का उपने कोपी में उतार के रही है